हार को जो जीत में बदल दे, असंभव को जो संभव कर दिखाए, महज एक दिए से बड़े से महल को जो रोशनी से जगमगाए, उसका नाम है देवी अहिल्या। जी हाँ, जिस प्रकार से बचपन में देवी अहिल्या ने एक छोटे से दिए के प्रकाश से पूरे कक्ष को जगमगा दिया था, रोशनी से भर दिया था, अंधकार को मिटा दिया था, बिल्कुल इसी तरीके से देवी अहिल्या अब इस अंधकार को मिटा देंगी, सोच को बदल देंगी जो महिलाओं के विरुद्ध है इस पुरुष समाज की। जी हाँ, सारजा लग रही है कि हार रही है, मगर ऐसा नहीं होगा। एकदम से सारजा और देवी अहिल्या का आत्मविश्वास इस कदर जागेगा, इस कदर उठेगा कि पासा बदल जाएगा। और ये कपटी सैनिक धूर्त आत्मा वाला जिसके हाथ में तलवार है, जो महाकाय लग रहा है वाकई में इस वक्त सारजा के सामने, और सारजा ज़मीन पर गिरी हुई है, मगर सारजा यहाँ पर खेल को बदल देगी। हालांकि देवी अहिल्या का कलेजा भी मुंह को आया हुआ है, क्योंकि उन्हें भी लग रहा है कि हाँ, सारजा की जान खतरे में है और ये इंसान नैतिकता भूल चुका है। हालांकि पहले भी इसने यही सोचा कि ये तो मामूली सी लड़की है, मेरे सामने क्या कर लेगी, मगर ये लड़की क्या कर सकती है ये अब गिर करके ही इसे बताएगी। गिरा दी गई है, टांग पर चोट मारी गई है, जानबूझकर उसे घायल किया गया है और सारजा की बाजू भी जख्मी हो गई है, वहाँ भी तलवार लगी है, रक्त बह रहा है। और बस यहीं से जो पसीना उसके कान की तरफ से जा रहा होगा और बाजू पे से जो रक्त बह रहा है, वो अब फिर से वो बात याद दिलाएगा देवी अहिल्या ने जो कही थी सारजा से। और सारजा ने जिस प्रकार से कपड़ों को धोया था उसी तरह से अब इस सैनिक को धोएगी और जैसे सब्जियों को काटा था इसे भी काटेगी। देखिए, सारजा गिरी हुई है ज़मीन पर बेशक, मगर उसके हाथ में अभी भी तलवार है, तलवार गिरी नहीं है, उसके हाथ से छुटी नहीं है। और जैसे ही इंसान वार करेगा उसके ऊपर, वो तलवार से ढाल का काम लेगी और फिर जल्द ही वार भी करेगी, उठ खड़ी भी होगी, क्योंकि यहाँ नारी शक्ति की बात हो रही है और नारी कभी नहीं हारती है, ना वो कभी हारी है। आप इतिहास उठाकर देख लीजिए, और ना कभी हारेगी। अब अपने घर में किसी भी काम में देख लीजिए। तो यहाँ यकीनन पासा बदल जाएगा। हालांकि संभावना ये भी है कि बीच में खंडेराव होलकर रोक दें कि नहीं, ये तो अन्याय हो रहा है और वार नहीं किया जा सकता, मगर अचानक से जब तक वो बोले वार कर भी सकता है इंसान, मगर देवी अहिल्या की सहेली वार को रोक लेगी, यकीनन रोक लेगी, चाहे खंडेराव रुकवाने के लिए कहें या ना कहें। क्योंकि अब सारजा के पास में सिर्फ दो ही स्थिति है, मारे या मरे, वो हार नहीं सकती। और संभावना ये भी है कि हो सकता है अपने घरेलू नुस्खे कोई इस तरीके के याद करे, ईजाद करे, जिससे उस सैनिक को चकमा दे दे, उसे हरा दे, ये भी हो सकता है। बाकी आपको क्या लग रहा है, क्या तलवार सारजा के आर पार हो जाएगी या फिर खंडेराव होलकर बीच में इस युद्ध को, इस लड़ाई को रोक देंगे, क्योंकि ये अधर्म हो रहा है, धर्म इसमें कुछ भी नहीं है, या फिर सारजा ही चमत्कार दिखा देगी और उस तलवार से, अपनी तलवार से सामने वाले की तलवार को रोक देगी, और न सिर्फ रोकेगी बल्कि ऐसा लड़ेगी कि उसे और गुन्नू जी को हैरानी होगी कि किससे पंगा ले लिया था।